हेलो दोस्तों उम्मीद है आप अच्छे से होंगे अगर हम क्रिप्टोकरंसी मार्किट की बात करें तो कुछ इस तरह से है कि बिटकोईन की जो प्राइस है वो साइडवेस में मूव कर रही है और आल्ट कोईन जो है वो वन बाई वन पंप हो रहे हैं लेकिन सवाल यह पैद से क्रैश हो सकती है इस तो हमने अपने प्राफिट को कैसे स्क्योर करना है हमने लोस से कैसे बचना है इसके लावा हम बिटकोईन का लाफचार को पर टेकनिकल अनैल्सिस भी करेंगे और देखते हैं कि मार्किट के सेंटिमेंट्स इस टाइम पर कैसे हैं क्या बुलिश सें यहां से पंप होगी बिटकोईन एक सेफ रेंज में है ठीक है ओनली 90% पीपल इस टाइम पर जो बेरिश अप्रोच रखते हैं कि बिटकोई की जो प्राइस है इस टाइम पर डंप हो सकती है नाइंटीन परसंट लोगों का यह माहन है ठीक है 81% लोग यह कहते हैं यहां से बिटकोईन की जो प्राइस है वो ऊपर जा सकती है वीडियो काफी ज़्यादा इंपोर्टन है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप इस यूटूब चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्रा इससे ही आगे टेक्निकल अनलसिस करेंगे देखते हैं कि आर्ट कोई मार्केट में क्या हो सकता और बिटकोईन की प्राइस में किस टाइप की फलक्टूइशन हो सकती है ठीक है और अगर हम मार्केट की डॉमिनेंस की बात करें क्रिप्टो डॉमिनेंस की बात करें 60.7 परस जोड़ नहीं है तो फिर आल्ट कोई जो हैं वो बिलीड हो सकते हैं लेकिन यहां से कम होने की ज्यादा स्पेक्टेशन हैं कि बिट कोई की जो प्राइस है वह इंपोर्टन स्पोर्ट लेवल जो के आप औरेडी जानते हैं 48000 डॉलर से अबव स्टेबल है ठीक है मैंने आपक की गोर्डन रिशो निकाल ले थी जो के बनता है 40,000 डॉलर अगर आपने पिछले वाली वीडियो देखी होगी तो आपको यह सारा पता होगा कि इस लेवल की क्या इंपोर्टस है फिर भी मैं 30 सेकंड में आपको रिकाप दे देता हूं कि क्या इसका मतलब था इसका मतलब यह था कि अगर बिटकॉins की जो प्रैस है वो 40,000 dollars से नीचे अगर जाती है तो इसका मतलब डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है और बुलरंड जो है वो फिलहाल के लिए खतम हो जाएगा र्ड अगर बिटकॉins की जो प्रैस है वो 40,000 dollars से नीचे जाती है पहर तू भी ओनस्ट नहीं पड़ी हैं यह वली जो आपको यह एडलाइंस मिल रही है यह मैंने रेडाउड नहीं की हैं लेकिन इससे हमें यह पता चलता है कि कौन सा लेवल जो है वो इस टांप पर मोस्ट इंपोर्टेंट है ज्यादा तर लोगों की जुबानों पर कौन सा ऐसा लेवल है वह यह है कि बिटकोई जम्स अबव फिटी थॉड़न डॉलर्स इन रिकावरी फ्रॉम लेटेस रोट ठीक है यह न्यूज एक नहीं सिर्फ हैडलाइंस की तरफ आपने तवर्जो दे थर्ड जो न्यूज है बिटकोई री टेक्स फिफ्टी थॉड़न डॉलर्स अकी लेवल फॉर बुल रिवाइवल कॉइंडेक्स आप यह देख रहे हैं कि सारी की सारी जो न्यूज इस टाइम पे जो आपको स्क्रीन में नज़र आ रहे हैं वो ज्यादा तर लेवल की बात कर रहे हैं तो आप कोई जो हैं वो सेफ कंडिशन में शोर्टम ट्रेड लें और प्रॉफिट लें एक्जर करते जाएं और आज आप देख रहे हैं विदिन फोटी टॉंटिफोर आर्स के बाद के आज कोई जो हैं वो जबद असरी के से जंप कर रहे हैं अब देखें यह अब इस सच्वेशन थोड़ी सी देखें आप यह तीन चार वीडियो लगातार देखते आ रहे हैं आपको पता है ज्यादा तरह इंट्रेटेशन आपको पता है लेकिन इससे आगे यह रिमाइडर होती है इस टाइप की जो वीडियो होती है ताके आपको जो अनैल्सिस हैं वो क्लेर रहे है ठीक है माइन में इस ट्राइब देखें अगर अगर यह 50,000 डॉलर से उपा जाते फिर रिलेक्स हो जाएं फटा-फट शोटम ट्रेड ओपन करें डे ट्रेडिंग करें स्कैल्प ट्रेडिंग करें छोटे-छोटे प्रॉफिड लें स्टोप लोस यूज कर में और एक्जर करते जाएं दुबारा से यूस्टी में आते जाएं ठीक है लेकिन चुंकर यह अभी जो मैं करेंट जो प्राइस है वो मैं आपको वह भी बता देता हूं 49,270 डॉलर जब यह मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं ठीक है थोड़े से ज्यादा यह डिफरे 50,000 डॉलर से इसका मतलब है कि मार्केट में ओर ज्यादा बुलिश सेंटिमेंट सेंटर होंगे जैसके आप देखने हैं यहां पर 81% है 50,000 डॉलर से उपा चला जाएगा तो 85% भी दिखाई देगा 90% भी आपको दिखाई देगा ठीक है लेकिन चुंकर यह 48,000 डॉलर के बि लेकिन सवाल यह भी पैदा होता है कि ज्यादातर चांसे किस चीज करें क्या बिटकॉन की प्राइस होने के यह डंप होने के देखें मार्केट में जो बुलिश नीउस हैं वह और रटी आचुकी है काफी ज्यादा मार्केट में फोमो आ चुका है में यह परसनली मानना है आज नहीं तो कल बिटकोई की प्राइस में बड़ा डंप आ सकता है ठीक है तो यहां पे मैं शोट टम की फिलाल बात करूं कि विदिन फ्यू डेस के अंदर-अंदर कैस्पेट कर सकते हैं वह इस तरह इसकी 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 इंटरप्रेशन है कि अगर 48,000 डॉलर से अबाव मार् इस त्रेल करते जाएं तो इस ट्रेटिजी होती है हर तरह की मार्केट में अपने प्रॉफिट को स्क्यूर करने के लिए 45,000 डॉलर का लेवल एक ऐसा लेवल है 45,000 डॉलर का जो के इस टाइम पे शोटम में काफी ज़दा इंपोर्टन्स रखते है टेकनिकल वे में दूसरा मैंने आपको बताया टेकनिकल भी कवर किया फंडामेंटली भी कवर किया है 45,000 डॉलर एक लीस्ट हम जैसे कह सकते हैं वहाँ पे जाके तो आपने एक्जिट कर जाना है शोटम ट्रेड की बात करो मिडियम टम की और लॉंग टम ट्रेड्स की मैं बात नहीं कर रहा हूं तब तो आपने निकल ही जाना है शोटम ट्रेड्स में ठीक है थोड़ा सा तीन चार परसन पांच परसन का प्रोस भी हुआ तो नो वरी स्टोप लोस इसी को तो बोलते हैं कि आपने अपने लॉसिस को कट करना होता है 45,000 डॉलर से कोशिश करें नीचे आप मार्किट में नाटी करें इस से उपर जब तक मार्किट है पहला ये सेफ जून है 48,000 डॉलर का कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है 50,000 डॉलर से उपर ठीक है और जो RSI है वो साइडवेज में मूव कर रही है इसका मतलब है कि RSI का जो लेवल है वो 50,60 के दरम्यान में है और जो वॉलियम है जो तो समक स्टेंड जो इस टाम पे जो बायर्स है उन्होंने अपनी जो सिच्वेशन रखी हुई है पोजिशन स्ट्रॉंग रखी ह सेलिंग प्रेशर आता है लेकिन 48,000 डॉलर से नीचे नहीं जा रही है मार्केट ठीक है दो दिन से और उसके बाद फिर बाइंग प्रेशर आता है और मार्केट की जो बिटकोन की प्राइस है वो उपर चली जाती है शोट अम में यह बात करूंगा कि अभी के लिए 60% चां प्रेशन है 45K से नीचे का इंटर प्रेशन है 50K से उपर का इंटर प्रेशन है ठीक है तो मुझे लग रहा है कि यहां दो दिन यहां पर और मार्केट साइडवेज में रहेगे और आर्ट को जहां है वो जबद स्रीके से फलरश भी करेंगे ठीक है लेकिन अगर कोई अनु पेटीसी में रख लेने चाहिए यूस्टी में लेशे में आपको जब भी फ्शो स्टेबल कोईं में रख लें पीक्स कॉइन में रख लें या फिर यूस्ग Giovane में रख लें या भी यूस्टी में रख द्यू एकильно कीसी भी क्से बाफ़िक कोईब में रखा यह रहा रहें यगर आपको डेल लेना चाहते हैं तो वक्ती चुरुबें उतने ही डॉलर्स के बीटीसी बाय करें क्योंकर बीटीसी के पएर में ज्यादा हम्या इंट्रीज मिल रहे हैं ज्यादा प्रॉफित होता है तो वहां पर आपको जब लगे sell करते हैं वक्त के यूएसटी का वाला जो पेर है जंप इन कर दें यूएसटी में sell कर दें ठीक है तो रहें आप ज्यादा था यूएसटी में मिडियम टम में मुझे लग रहा है एक वीग में या दू वीग में बिटकोई की जो प्राइस हो यहां से टेरिबली फॉल हो सकती है और फोटी के से नीचे आया तो फिर टॉंटी एट थॉजन डॉलर जो है वह नेक्स्ट लेवल हो सकता है फिफ्टी थॉजन डॉलर से के फिफ्टी फॉटी फाइव के से नीचे खतरी की बात है अभी के लिए मार्केट सेफ जून में रिलेक्स करें चिलेक्स करें प्रॉफिट इंज्वाय करें अगर आपको किसी भी किसम की कोई भी क्वाईरी हो तो आप मुझे क्रिप्टोनोर्स एट आट आट आटलुक ड आट पर भी या फिर आप मुझसे वटसैप के उपर मेसिज करें चीक है मैं कभी नहीं क養गा ना ही मैंपर करता हूं ना ही मैं पूर्फोलियो मैनेज्ट कने की सर्वेट करता हूँ स्कैमर से खुश्यार है अपना ख्यार है किएगा हैपी ट्रेडिंग टेक केर